हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ बलोचिस्तान में सियासी तुफान सिद्धत अफ्टियार कर गया एक एक करके सब साथ छोड़ने लगे खातून वजीर राहत बीबी और मुशीर माजिद अबरो भी मुस्ताफी दोनों ने वोट नाराज अरकान के पलड़े में डाल दिया चरीब खानदान के खिराफ शवाहिद एक अठे करने का मौामला सेकेर्टरी खारजा नैब हेड़कॉर्टर सलब बरतानिया भिजवाई गई दसाविजाद की तच्दीक में कोई गफलत बर्दास नहीं की जाएगी जेमन नैब की हिदाया पराजवें. मौझ भी खाईव में पाकिस्तांण पाकिस्तन फाकिस्तां तनी बायंत प्य॥प्मेंच पाकिस्तां ह। पाकिस्तांद गाटन इक था जेमन ठाविफितaries नहीं टान। की मौझ टारी जिसे उटिटानी नहीं फिट्यंकित towum screens son sarm is what दूमोर का जिसा फिटा डायलोग दोहराया हकानी नेटवर्क और तालिबान गुप्स के खिलाफ पैसला कुन कारवाई ना करने पर मजीद पैसलों की धंकिया हकुमत मुस्तर जवाब देने में नाकाम अमरीका पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाना चाहता है मामूल की कारवाई रोक कर एवान में बहस कराई जाए ट्रॉम्प की धंकियों पर तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्मली सेक्रिटेरियर्ट में तहरीक इलतवा जमा करा दी करासी बड़ी तबाही से बच गया सहराब गोट में रेंजर्जर्ज और सी टी डी का मुश्तरका एक्शन कल अदम तहरीक तालिबान के 16 देश्चतगर्द गिरफ़तार असलिहा और गोला बारूद बरामा दाहौर शादी की तक्रीब में फाइरिंग का मौामला सेबाज श्रीफ की रुकने कौमी असेंबली अफसल खोकर की रहाइश का आमध बतीजे की हिराकत पर अफसोस मुल्जिमान को जर्द गिरफ़तार करने की हदाए पीपल्स पार्टी ने बानी जल्पकार भुटो की सालकिरा फिर मीरपूर खास में पंडाल सजा लिया जयालों कियामत का सिल्फला जारी साबक सदर आसिफ अली जर्दारी खिताब करेंगे बिलावल भुटो ने चासी हरी को टाफ टाइम देने के लिए लहुर का रुफ कर लिया साबेगे खेर मार्शल अजगर खान इंतकाल कर गए काफी अर्से से अलीम थे नमाज जनाजा कल अबिटाबाद में अदा की जाएगी सियासी और असकरी क्यादत का इजहर अफसूस तारीखी किरदार हमेशा याद रखा जाएगा जनरल कमर जावेद बाजवा का सिराज अपिज़ मुल्तान इंतजामिया की नाएहली जिन्दगियों के लिए खत्रा बनने लगी सीजनल इंफ्लूइंजा बेकाबू, तीन डॉक्टर्स डी वाइरिस की लपेच में आ गाए मिश्टर अस्पताल के अमले में तश्वीश की रहे, तीन अफसे में जांबहा कफरात की तादाद पंदरा होते मिठी में मोटरसाइकल सवारों ने देश्शत फैला दी दिन डिहाडे फाइरिंग से दो ताजर भाई कतल, वाके के खिलाफ शटर डाउन, पुलिस ने मुल्जमों की गरफ्तारी के लिए शेहर की नाकबंदी कर दी पंजाब में इसकूल की निसकारी के खिलाफ दर्खास पर समाथ सालीमी एदारे एजुकेशन पाउंडेशन के हवाले क्यों किये गए जस्ट्रेस गुलजार एहमत का इस तरसाथ बहुत हो गया, अब ऐसा नहीं चलेगा, सेकेर्टरी सालीम की सरकाने पेश्टर सरकारी कॉलेजिस कवाइप पर अमल दरामद नहीं कर रहे, फंज और ग्रांट समेथ तमाम तस्सिलात तलब की जाएं, सुपीम कोर्ट में दर्ख्वास आएं, प्राइविट और सरकारी मेडिकल कॉलेजिस के दर्म्यान पीसों का मौजना करने की इस्तजा सोचल मीडिया पर गुस्ताफाना मवाद केस की समाथ, इंसदाद देश्ट जर्दी अदालत का अहम गवाहों की मुस्तलसल अदम हाजरी पर नोटे, फीनों के वारंट किरफ्टारी आज जन्वरी तक पेश करने का हुक्म खुश गुफ्तार, खुश मिजाज, शफी, एक और एहत समाथ, अदबी घराने की चश्म चराव, माहिरे, उमूरे, खानादारी और हर्द लजीज, विबैदा आपा का सख्ते आखिरत, करासी में नमाज जनाज़ादा, समाजी और सियासी शख्त, जी, आएसाई, दुरानी, जनल दुरानी ने तसलीम भी किया, एफ़डेविट दिया सुप्रीम कोट को, पच्ची साल कोशिश करते रहे कि वो सुप्रीम कोट में लाड ले का केस नी सुना गया, कोई और होता तो उसको पकड़के लाइफ बैन हुआ होता, जो अब पाकिस्तान की अदालत इनका केस नी सुनती थी, सुप्रीम कोट नी केस सुनता था, पच्ची साल के बाद सुना गया, उन्होंने एफ आईए को का कि अब चीफ जस्टिस ने का कि आब मजीद आगे चलो, एफ आईए अभी तक उसके पर बैठी हुई है, क्योंकि एदारे म फ्लू जाएं इस मुलके, इन्होंने कंट्रोल किये हुएं माफिया ने, तो इन्शालला वो अज़र खान का जो केस है उसके उपर, हम पूरी तरह पेशुराफ्ट करेंगे, खिर डिस्क्वालिफाय तो होई गये हैं, क्यों निकाला तो हो गये हैं, लेकिन फिर भी एक पत हजिर भुटो के खलाफ उन दुनों में एलेक्शन लड़ा, मेरा जो असल आज मकसद था प्रेस का जो डानल्ड ट्रम्प ने जस तरह की स्टेट्मेंट दी, पाकिस्तान के खलाफ, और उसके बाद जो अमेरिका से मजीद और वार्निंग आईं, एक हमें वाच्छ लिस्प और उसके लावा, जो एक मुल्क ने सबसे ज्यादा कुर्बानिया दी किसी और की जंग के लिए, और उसी को अब वो जमेदार ठरा रहे हैं, वहाँ जो अफगानिस्तान में उनकी नाकामी हुई, वो जंग लड़ते रहा हैं, नाकाम हुए, तो वो पाकिस्तान के उपर य आज बात ये करना चाहता था कि ये क्यों हुआ है, ये क्या वज़ा है कि एक मुल्क कुर्बानिया भी दे रहा है, उसकी एकॉनमी को अरप और डॉलर का नुकसान हो रहा है, उसके लोग मारे जा रहे हैं, उसके पूरा कबाली लाका हमने तबाह कर दिया, उनके कहने पे, और उसके बावजूद वो मुल्क को बुरा भला का जा रहा है, जल्लत मिल रही है, ये याद रखें कि हमारी पाकिस्तानियों की सबसे ताकतवार कम्यूनिटी, पाकिस्तानी अमेरिकन कम्यूनिटी है, वो इसके उनके लिए उनके पर क्या गुजरती होगी, कि जब यहां जिस तरह की स्टेट्पंट्स वो पाकिस्तान के खलाफ करते हैं, देते हैं, तो मैं इसकी जो जम्यदार ठहराता हूँ, वो इस मुल्क की पुलिटिकल एलीट है, इस मुल्क में हमारे मुल्क में जो हमारे लीडर्स हैं, वो खुद ही मुल्क को बदनाम करने पर लगे लेकिन के मीडिया से वो ही चीज़ें कही गए जो आज जो अभी नवाज शरीफ कल या परसों प्रेस कांफरेंस में कह रहा था, वो ही बात हैं, वो कह रहा हैं, कि जो हम तो हमन चाहते हैं, हमारी फौज भी मानती, और यह जो जब आपकी उपर खुद लीडर जैसी बाते क नवाज शरीफ जासे लोग जो चाते हैं अमन लेकिन वो फौज उनको करने नहीं दे रही और यहि लोग जो चाते हैं का अमन गे पर बरकादात अपनी किताब में लिगती हैं, कि कहरड़ मन लोभी में बीटिंग होती है तो यह खुविया दूनों मिलते हैं यूदे नवाश रिपिश से डरा हुआ था अपनी फाउस सो चुपकर उसे मीटिंग करा था हंदोस्तान के । कौन से दुनिया का प्रायम मैस्टर ऐसे करता है यानि प्रायम मिनिस्टर का काम होता है मुल्क को प्रोटेक्ट करना उसके इमिज को तो मैं आज विकी लीक्स की कई चीजें आपके सामने लाना जाता हूँ अच्छा एक तो डॉन लीक्स है कि वो लीक हो गई जो इन्हों उन्हें खुफिया तोर पे प्राइम मिनिस्टर की जो बातचीत हुई थी सेक्यूरिटी मीटिंग में वो सारी बाहर हो गई एक पैनमा लीक्स जो सारी कौम को पता चल गए पैनमा गवादर से लेके खैबर तक वो क्या था वो इन्होंने चुपाए हुए थे अपने आफशोर अकाउंट वो लीक होके तो वो पब्लिक में आ गए और उसमें उसके वज़ा से आज वो कह रहे हैं मुझे क्यों निकाला क्योंकि वो सारी दुनिया में आ गए और उनको जवाब तलब करना पड़ा तो विकी लीक्स क्या थी विकी लीक्स जो यहां अमबैस्टर बैट के पाकिस्तान में अमेरिकन अमबैस्टर जो यहां से रिपोर्ट बेजता था स्टेट डपार्टमन को वाशिंटन में वो लीक हो गई और यहां ही नहीं दुनिया में जो अमेरिकन अमबैस्टर रिपोर कि वो बड़ी है आप अगर इसकी वेब साइट पर चले जाएं तो आपके सामने आजाएंगी विकी लीक्स लेकिंगे बैसर थोड़ी सी चीज़ें बदाता हूं कि किस तरह की बातें की जा रही है अब यह जो आप कह रहे हैं कि देखे ना मैं तो अमन चाहता हूं मेरे अंद तर्स के रहे हैं रही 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 शरीफ को और फिर अभी इनका का वो साजद मीर वापस आया वहां से अभी यह जो साओधी अरेबिया यह यह दोनों भाई गये थे तो उसने क्या का कि यह इनों ने दोनों भाईयों ने साओधी अरेबिया को यह कहा कि हम तो चाहते थे कि ज हालां कि सारी पार्लिमंट की यूनैनिमस रेजोलूशन थी कि हमें नीट्रल रहना चाहिए और उनको जाके कहते हैं जी हम तो आपके ताबेदार थे मुल्क का चीफ मिनस्टर और फॉर्मर प्राइम मिनस्टर कहते हैं हम ताबेदार थे लेकिन हमारी फौज ने नहीं माना र सुने जरा ये थे तब पंजाब में इनकी हकूमत जब मंवई के टैक्स होए तो अमेरिकन सेनेटर कहरा है जो विकी लीक्स में जो जो बयान किया जा रहा है कि जो मंवई के टैक्स थे वह पाकिस्तानियों ने करवाये थे और मैं इनके खलास टेक्स होगा अमरीकनों को कह वो सेनिटरिस का चाचा लगता था फिर ये कहता है उन्हें कहता है अमेरिकन अबेस्टर को कि देखें हमारा आर्मी चीफ असलम बेग नहीं मान रहा था वो जो गल्फ वार में पाकिस्तानी फॉज भेजने के लिए मैंने जोर लगा के फॉज बजवाई है ये अमेरिकन अब कि हमारा आर्मी चीफ नहीं मान रहा था फॉज भेजने के लिए मैंने जोर लगा के फॉज बजवाई है आपकी खित्मत करने के लिए आप चाहें तो मैं आपके जूते भी पॉलिश कर दूँगा आगे पर सुने जरा उसके बाद यह जरा गौर से सुने जो के पाकिस्तान का सबसे बड़ा ड्रामे बाज है श्हudbon शरीफ यह क्या कहता है यह जरा सुने वाली चीज़े हैं यह उनने कहता है कि जमातllowा का एक तरफ यह सारे इनोंने किस तरह के रना स्रौश था एकस्टरम ग्रूप्स को पाला हुआ है एक तरफ और अमरीकनों को कहता है कि यह जो दावा है ना कहता है इनके जो हस्पिताल मदरसे और जो नेट वर्क है इनको हम टेक ओवर करना चाहते हैं लेकिन हमें आप से इन्फॉमेशन चाहिए कि किसी तरह हम अदालतों में इनके खलाफ कारवाई शुरू करते हैं ये अमेरिकन अमेस्टर को पाकिस्तान का उस वकद ये चीफ मनस्रिफ था वो कह रहा है जमातों दावा के खलाफ फिर ये उनको कहता है अब ये सबसे इंटरिस्टिंग चीज़ है अभी भी नवाज श्रीफ कहता है कि मैंने वो अदलिया की तरीक में पूरी शर्कत की हमारी वज़ा से अदलिया अजाद हुई अब ये शबा ये जो चौधरी इफ्तिखार है हम भी समझते हैं कि आउट अफ कंट्रोल है ये कंट्रोल से बाहर है ये प्रॉब्लमेटिक है ये हमें प्रॉब्लम्स दे सकता है तो हमें भी ज़रा इससे हमें से खत्रा है ये प्रॉब्लमेटिक से और फिर ये चार डिमांड देता है उस आदमी सोचता होगा कि कोई पाकिस्तान की बेतरी के लिए को डिमांड देगा ये चारों की चारों डिमांड के हैं कि पहले तो हम दो भाईों को ना हम दो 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 दफ़ा जनरल मुशरफ ने कानून बनाये था कि दो दफ़ा के बाद वजीर आजम और वजीर आला नी बन सकता दो टर्म्स के बाद तो ये दोनों दो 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 बारिया ले चुके थे तो सब अमरीकनों को कह रहे हैं कि हमें तीसरी बारी दलवाद हो नवाज श्रीफ को भी तीसरी बारी दलवाद हो और मुझे भी तीसरी बारी दलवाद हो ये मुलका प्राइम मिनस्टर दो दफ़ा प्राइम मिनस्टर और दो दफ़ा चीफ मिनस्टर अमरीकनों को कह रहे हैं कि जी देखे हमें प्राइम मिनस्टर बना दें हम आपकी बड़ी ची खित्मत करेंगे यह मैं खुद आड़ कर रहा हूँ झाल